हेलो गाइस, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। और दीपावली के पर्व पर आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। अक्टूबर का मंथ चल रहा है और फूलों की बहार छाई हुई है। तो आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ अपना टेरेस गार्डन का छोटा सा व्यू, और साथ में मैं लेने आई थी पूजा के लिए फूल। दोस्तों मुझे चाहिए पांच तरह के फूल, तो माला बनाने के लिए और जो जो मेन गेट पे माला टांगी जाती है उसके लिए। वैसे तो दोस्तों मुझे फूल तोड़ना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि जितने सुंदर एक गमलों में और क्यारियों में लगते हैं फूल, तोड़ने के बाद एक कुछ समय बाद मुरझा जाते हैं। कई प्लांट तो ऐसे होते हैं जिनके फूल पंद्रह से बीस दिन तक या महीने महीने भर तक ऐसे ही खिले रहते हैं। तो दोस्तों मैं बहुत ही कम फूल तोड़ती हूँ, लेकिन आज मुझे चाहिए थे दीपावली के पर्व के लिए फूल, तो इसलिए मैं टेरेस पर अपने फूल तोड़ने आई हूँ। और फूल तोड़ते तोड़ते मैं आपको अपने टेरेस गार्डन का व्यू भी दूंगी कि मेरे टेरेस गार्डन में इस समय अक्टूबर के मंथ में कौन-कौन से फूल खिल रहे हैं और देखने में कितने खूबसूरत लगते हैं ये सारे फूल। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं हर श्रृंगार, जिसे हम परिजात या नाइट जैस्मिन के नाम से जानते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है दोस्तों, और इसके जो फूल हैं वो नाइट में खिलते हैं, मॉर्निंग में आपको ज़मीन में ही पड़े मिलते हैं ज़्यादातर फूल। तो आप इनको फूलों को उठा सकते हैं और इनको भगवान को अर्पण कर सकते हैं। कहते हैं ये देव प्लांट है, तो स्वर्गलोक से इसे लाया गया था पृथ्वी पर, तो इसको लगाना घर में बहुत ही शुभ होता है दोस्तों, और इसको लगाने से घर में वास्तु दोष नहीं होता है। ये है सुपारी फूल। सुपारी फूल के आकार का होने के कारण इसे सुपारी फूल कहा जाता है। तीन से चार कलर ये मिल जाते हैं, लेकिन आज दीपावली के पर्व पर इन फूलों की माला भगवान गणेश लक्ष्मी जी को ज़रूर अर्पण की जाती है दोस्तों, क्योंकि ये फूल बहुत ही शुभ माने जाते हैं चढ़ाना, और देवी माँ को ये फूल बहुत ही ज़्यादा प्रिय होते हैं। और जब भी आप इन फूलों की माला बनाकर चढ़ाते हैं तो ये कई दिनों तक ऐसे ही तरोताज़ा बने रहते हैं और लगता ही नहीं है कि ये फूल जो है या माला आपकी सूख रही है। तो आप इनको ज़रूर लगाएं और देवी माँ को, गणेश लक्ष्मी जी को ज़रूर इनको अर्पण करें। बात करते हैं गेंदे के फूल के बारे में। ये तो ये सदाबहार फूल है। आप एक फूल भी अगर इसका बीज के रूप में डाल देते हैं क्यारियों में तो ये ढेर सारे प्लांट निकल आते हैं। मैंने तो एक फूल डाला था और ढेरों पौधे निकले दोस्तों, तो मैंने उनको क्यारियों में लगा दिया। और आप देख सकते हैं फूलों की बहार छाई हुई है। करीब वन मंथ से ये मेरे यहाँ ऐसे ही खिल रहे हैं और मैं फूल तोड़ती नहीं हूँ, फूल तोड़ना मुझे पसंद नहीं है, लेकिन आज दीपावली के पर्व पर मैं इनको तोड़ रही हूँ। तो दोस्तों ये गेंदे के फूल, ढेरों फूल मेरे यहाँ खिले हुए हैं इस समय पे। चलिए इनको तोड़ने के बाद अब मैं आई हूँ चमेली के फूल लेने। चमेली के जो फूल होते हैं वो भी झड़ जाते हैं दोस्तों, और आप देख सकते हैं इनमें बहुत ही भीनी भीनी सी खुशबू आती है।
और ये मेरे चौदह इंच के गमले में लगा हुआ है, तीन साल पुराना प्लांट है, ढेरों फूल आते हैं तो उसमें तो हमने चमेली के फूल भी ले लिए हैं। कुछ फूल और ले लेते हैं जैसे नौरंग, लेकिन दोस्तों इनमें छोटे छोटे काले कीड़े हैं तो इनको अवॉइड करते हैं लेना। और भी ढेर सारे फूल लगे हुए हैं। चलिए दोस्तों दिखाते हैं आपको। ये है चांदनी, चांदनी का फूल भी हम ले लेते हैं थोड़े से। तो ये चांदनी के फूल हैं, साथ ही ये देखिए गुलाब भी लगे हुए हैं, लेकिन गुलाब बहुत ज़्यादा नहीं है। साथ में ये मिनी हैबिस्कस है, लेकिन इसमें भी छोटी छोटी चींटियाँ हैं। तो ये ढेर सारे हमारे फूल मैंने ले लिए हैं। देखते हैं और कौन-कौन से फूल हैं दोस्तों। साथ में मैंने लिए सदाबहार के। सदाबहार प्लांट तो मुझे बहुत ही अच्छा इसमें हमेशा फूल बने ही रहते हैं दोस्तों। और आप देख सकते हैं देसी वैरायटी का सदाबहार का फूल है, तो ये खिलते रहते हैं। और इसकी मेडिसिन वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होती है। जिनको डायबिटीज़ होती है तो उसको लिए, शुगर के लिए पत्ती इसकी और फूल दोनों ही काम आते हैं दोस्तों। तो इस फूल को आप ज़रूर लगाएं, एक नहीं इसके कई प्लांट लगाएं तो फूलों की और लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कभी भी आपको। और इसके बेबी प्लांट भी बीज बन गिरते हैं तो निकलते ही रहते हैं। ये देखिए अब ये मेरी थाली लगभग पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। और कुछ मोगरा के फूल भी चलिए ले लेते हैं दोस्तों। मोगरा के फूल मेरे काफ़ी झड़ चुके हैं, लेकिन जो भी हैं थोड़े बहुत तो उनको निकाल लेते हैं। तो ये मैंने मोगरा के फूल भी कुछ ले लिए हैं। तो ये मेरी पूरी कंप्लीट हो चुकी है थाली। चलिए कुछ और व्यू भी दिखा देती हूँ टेरेस का, कौन-कौन से फूल खिल रहे हैं। तो ये है एक जोरा, मिनी एक जोरा है दोस्तों, और पिंक कलर है, वाइट कलर है, साथ में ऑरेंज कलर भी है और रेड कलर भी है। इसके बाद आता है विष्णुप्रिया। विष्णुप्रिया एक बहुत ही खूबसूरत लो मेंटेनेंस प्लांट है। अगर आप इसको एक बार अपने घर पर लगा लेते हैं तो आपको सालों इसके पौधे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये एक वाइन होती है दोस्तों, अगर आप चाहें गमले में लगाते हैं तो इसको एक बुशी बना सकते हैं, एक आकार दे सकते हैं बहुत खूबसूरत सा। और ये दोस्तों फूल जो है मई से लेकर दिसंबर तक खिलते रहते हैं और इसको घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये भी एक पॉजिटिव एनर्जी देने वाला पौधा है। तो ये विष्णुप्रिया का पौधा आप ज़रूर लगाएं। साथ ही ये देख सकते हैं हैबिस्कस के प्लांट हैं। हैबिस्कस के मेरे पास ढेरों प्लांट हैं दोस्तों, और उसमें कई कलर भी हैं और सिंगल और डबल दोनों पेटल के इसके पौधे हैं। सारे फूलों की डिटेल नहीं दे सकती दोस्तों, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। मैं आपको ऐसे ही दिखाती हूँ। गोरी चूरी के प्लांट हैं, आलमांडा के प्लांट हैं दोस्तों, बोगनविलिया है, साथ में कुछ गुलाब के कलर भी लगे हुए हैं। और आपको बता दें मिनी हिबिस्कस है, साथ में मालती की बेल है और मिनी चांदनी है, मुसंडा के प्लांट हैं और चमेली, मोगरा, जैस्मिन, सारे प्लांट हैं दोस्तों। तो मैं एक वीडियो में आपको सारे नहीं दिखा सकती हूँ, बहुत लंबा वीडियो जाएगा। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए मैंने बना ली है दोस्तों माला एक गणेश लक्ष्मी जी के लिए, और दूसरा जो दरवाजे पे तोरण टांगा जाता है दोस्तों, और ये मैंने वो तैयार किया है। तो ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।